Hello students, welcome to all of you. आप सभी लोगों का एक बार फिर स्वागत है। आइए आज हम स्टडी करते हैं क्लास एलेवेंथ के पोएट्री सेक्शन से पोएम नंबर सेकंड का, जिस पोएम का नाम है the laburnum top और इसके जो पोएट हैं टेड ह्यूग्स हैं। और इस कविता में जो है पोएट एक ऐसे पक्षी का वर्णन करते हैं जिसका नाम goldfinch होता है और किस प्रकार से वो एक laburnum tree पे, एक अमलतास के वृक्ष पर आता है और वहाँ के एटमॉस्फेयर को वो चेंज कर देता है। तो आइए इसके टेक्स्ट का अध्ययन करते हैं। The laburnum top is silent. जो लेबर्नम का वृक्ष है, जो अमलतास का वृक्ष है, बहुत ही शांत है। क्वाइट स्टिल, पूरी तरह से स्थिर है, मोशनलेस है, उसमें ज़रा सा भी गति नहीं हो रहा है। In the afternoon yellow September sunlight, और जो सितंबर महीने का जो दोपहर का समय है वह बहुत ही चमकदार तरीके से उस पर पड़ रहा है अमलतास के पेड़ों पेड़ पर। और अ फ्यू लीव्स येलोइंग, और जो समय है सितंबर महीने का वो ऑटम सीजन है, पतझड़ का सीजन है, और जो पत्ते हैं वो पीले हो रहे हैं। ऑल इट्स सीड्स फॉलन, और उसके जो सीड्स हैं laburnum वृक्ष के, वो जो है अपने सारे सीड्स को गिराया हुआ है। अ फ्यू लीव्स येलोइंग, और पत्ते जो है पीले हो रहे हैं। ऑल इट्स सीड्स फॉलन, और इसके जो सीड्स हैं वो गिरे हुए हैं। Till the goldfinch comes, तभी जो है वो जो goldfinch है प्रवेश करती है, आ जाती है। विथ ट्विचिंग चिरप, अपने पंखों को फड़फड़ाते हुए और चिरप के साथ, चहचहाहट के साथ वो प्रवेश करती है। तभी जो है goldfinch अपने उस एक आ जाती है और प्रवेश करती है। अ सडनेस, अचानक से, जल्दीबाजी से, एंड अ स्टार्टमेंट, और चौकन्ना होकर, एट ए ब्रांच एंड, एक शाखा के कोने पर, एक शाखा के सिरे पर वह आकर अचानक से चहचहाहट के साथ वहाँ पे बैठ जाती है या वहाँ पे हलचल पैदा कर देती है। Then sleek as a lizard, और तब वह जो एक छिपकली के समान, then sleek as a lizard and alert and abrupt, वह एक छिपकली के समान चौकस रहती है और बहुत ही फुर्ती के साथ, एब्रप्ट के साथ, फुर्ती के साथ वहाँ पे जो है वो अपना स्थान ले लेती है, बैठ जाती है। सी इंटर्स, और तब जो है वो इंटर्स करती है, प्रवेश करती है। The thickness, thickness का यहाँ पे अर्थ है उस बहुत सारे जो डेंस हैं, जो जहाँ पे बहुत सारे पत्ते हैं, शाखाएं हैं, उनमें वो प्रवेश करती है उस अमलतास के पेड़ पर। एंड ए मशीन, और मशीन जो वर्ड है here refers to a sound, यहाँ पे जो है मशीन एक साउंड्स को रिफर्स करता है। तब एक मशीन, एक हलचल पैदा हो जाती है वहाँ पे, एक शोर उत्पन्न होता है ऑफ चिटरिंग्स, वहाँ पे चहचहाहट का एक शोर उत्पन्न होता है। एंड ऑफ ट्रेमर, और ट्रेमर का भी अर्थ होता है कंपन, और कंपन का वहाँ पे एक बहुत अलग प्रकार का वातावरण तैयार हो जाता है। एंड ट्रिलिंग, और हर प्रकार से एक ध्वनि उत्पन्न होती है, चहचहाहट का, कंपन का और ध्वनि एक प्रकार से उत्पन्न होने लगती है अमलतास के वृक्ष पर। जब वह जो है उस कुंज में प्रवेश कर जाती है तो वहाँ पे उसके बहुत सारे बच्चे होते हैं जो अचानक से चहचहाहट की आवाज़ जो है बहुत सारी हो जाती है और बढ़ जाती है। The whole tree trembles and thrills, और जो पूरा का पूरा जो पेड़ है ट्रेम्बल्स, कांपने लगता है। कांपने का अर्थ यहाँ पे गति करने लगता है और पूरे वृक्ष में मोशन आ जाता है। एंड थ्रिल्स, और पूरा वृक्ष रोमांचित हो उठता है। It is the engine of her family, और यह जो है एक इंजन के समान है ऑफ हर फैमिली। यहाँ जो goldfinch वर्ड है उसको इंजन बोला गया उसके फैमिली का, जो उसके बच्चे हैं वो अपने अंदर नेस्ट में रहते हैं, तो जब वहाँ वो पहुँच जाती है तो एक प्रकार से जैसे मशीन का जो काम होता है आवाज़ उत्पन्न करना, यहाँ पे मशीन रिफर्स करता है, और जो इंजन है वो जो है उस मशीन को चालू करता है, शुरू करता है। इसलिए जो है goldfinch जो बर्ड है उसको इंजन का एग्जाम्पल दिया है इस पोएट ने, ताकि जो है वो अपने उस पूरे परिवार को आगे लेकर चल सके। सी स्टोक्स इट फुल, और तब जो है पूर्ण रूप से वह आगे बढ़ती है। Then flutters out to a branch end, और तब फिर जो है वह उड़कर आगे बैठ जाती है एक फिर दूसरी शाखा के कोने पर, शिखर पर। Showing her barred face identify mask, और तब जो है वो अपने चेहरे को दिखाती है। मास्क का अर्थ यहाँ मुखौटे से है। तब वो अपने चेहरे को जो है उन बच्चों को मुड़कर दिखाती है टर्न होकर। बारेड का अर्थ यहाँ पे धारीदार से है, अपने धारीदार मुखौटे को, चेहरे को जो है उन बच्चों को पहचान कराती है, जिससे वो किसी और बर्ड को देखकर शोर ना मचाएं। Then with eerie delicate whistle chirp whispering, और तब जो है एक भयानक तरीके से या विचित्र प्रकार से एक कोमल और एक सीटी बजने जैसी एक चहचहाहट और फुसफुसाहट आती है। सी लांच अवे, और तब जो है वो लांच अवे करती है, उड़ान भरती है टुवर्ड्स द इनफाइनाइट, उस अदृश्य और विस्तृत स्काई की तरफ, इनफाइनाइट की तरफ वो जो है वहाँ से उड़ान भरती है। And the laburnum subside to empty, और जो फिर लेबर्नम का वृक्ष है वो सब साइड्स चारों प्रकार से हर तरफ से जो है फिर एम्प्टी हो जाता है, फिर सूना हो जाता है। And the laburnum subside to empty, और जो फिर पूरा का पूरा जो वृक्ष है वो फिर हर प्रकार से सूना हो जाता है।